Hello my dear students, I am your English teacher Mohammad Zameer and welcome to my YouTube channel. Today we will see 4.2 BabyPangolinsNightOut Introduction on page number 90 of your My English book 7. Hello students, आज हम आपकी किताब के पेज नंबर 90 पे 4.2 BabyPangolinsNightOut इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे। बेबी पेंगोलिन, पेंगोलिन एक टाइप का एक एनिमल है, एक जानवर है जो इस तरीके से एक बॉल में कन्वर्ट हो जाता है जब उसको ख़तरा महसूस होता है। तो हम स्टार्ट करते हैं उसका नाइट आउट यानी कि रात का सफ़र, रात को जब ये घूमने के लिए अपना पेट भरने के लिए निकलता है। चलिए देखते हैं इंट्रोडक्शन। सबसे पहले Bhau Katdare is a nature lover and an eminent activist. Bhau Katdare एक नेचर लवर है, यानी कि प्रकृति से, जानवरों से, पेड़ पौधों से बहुत प्यार करने वाले एक व्यक्ति, एक शख्स हैं। And an eminent activist, eminent यानी कि बहुत ही मशहूर, एक्टिविस्ट यानी कि काम करने वाले, कोई भी चीज़ का जो बेड़ा उठा लेते हैं उसको वो पार करते हैं, यानी कि उसको आखिरी तक पहुंचाते हैं। He has won many honours and awards. उनको बहुत सारे ऑनर्स, इनाम और अवार्ड्स जो है उनको दिए गए हैं। For substantial contribution towards the protection of and conservation of various endangered species. किस लिए मिले हैं उनको awards? For substantial contribution. Substantial यानी कि एकदम उनका जो सच्ची कंट्रीब्यूशन है, हिस्सा है, उन्होंने जो काम किए हैं उसके लिए। किस में काम किया है उन्होंने? Towards the protection and conservation, protection का, बचाने का जानवरों को, कंजर्वेशन यानी कि उनको हिफाजत करने का उनकी, ऑफ वेरियस इंडेंजर्ड स्पीशीज़, बहुत सारे जो जानवर, जो प्रजातियां हैं जानवरों के, वो जो मुश्किल में है, यानी कि जिसकी जो क्वांटिटी है वो बहुत कम हो चुकी है। ऐसे बहुत सारे रेयर जानवर हैं जो क्या होते जा रहे हैं, दिन पे दिन उनकी प्रजाति लुप्त होती जा रही है, यानी कि वो ख़त्म होते जा रहे हैं। तो उनकी जो कंजर्वेशन है, उनको बचाने का ये काम करते हैं, इसलिए उनको अवार्ड्स मिले। Since 1922 he has striven through Sahyadri Nisarg Mitra organisation. तो 1992 से वो एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है सह्याद्री निसर्ग मित्र ऑर्गेनाइजेशन। उसमें उन्होंने स्ट्राइव किया है, यानी कि प्लेज किया है, अहद किया है, कसम खाई है कई की Chiplun to make the concept of conservation of nature through livelihood a reality.
तो ये ऑर्गेनाइजेशन ये चिपलून की है और उनका कंसेप्ट क्या है? Conservation of nature through livelihood. Nature की यानी कि प्रकृति की कुदरती जो चीज़ें हैं उनकी हिफाजत भी करना, वो भी कैसे? लाइवलीहुड यानी कि उसमें लोगों को इनकम भी हो, फ़ायदा भी हो। जैसा कि समझिए आपके पास एक जंगल का इलाका है, वहाँ पर आपके पास बहुत सारे अलग-अलग स्पेशीज़ के प्रजाति के जानवर पाए जाते हैं। तो आप क्या करते हैं, कुछ बहुत सारे जो पोचर्स होते हैं यानी कि जो चोर शिकारी होते हैं, वो उन जानवरों को मारते हैं, उनको चुराते हैं, ठीक है, उनकी खाल जो है या उनके दांत है या सींग है, इनका चोरी से व्यापार करते हैं। अब इसके बजाय अगर हम वहाँ पर उनकी हिफाजत करें, उन जानवरों की रक्षा करें और ज़्यादा से ज़्यादा उनकी जो प्रजाति है उसको बढ़ाएं, तो उस पर क्या होगा, फिर बाद में एक टूरिस्ट स्पॉट में हम उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। बहुत सारे लोग वहाँ पर आएंगे, देखेंगे, तो एक बिज़नेस का भी सोर्स वो क्या है हमारे लिए बन जाएगा। जब टूरिस्ट आएंगे तो वहाँ पे दुकानें लगेंगी, वहाँ पे होटल्स खुलेंगे और जो है उस एरिए का प्रोग्रेस होगा। तो ये है इसका कंसेप्ट। तो ये सच्चाई में, सच में इसको लागू करना, ये इनका जो है स्ट्राइव उन्होंने किया है, ठीक है। तो ये इंट्रोडक्शन हमने इसका देखे। अब इसमें कुछ क्वेश्चंस है इंट्रोडक्शन में, हम उसके आंसर देखते हैं। नंबर वन, what, पहले साइड में देख लेते हैं। You are visiting a nearby hill with your aunt. आप अपने आंट के साथ एक करीब के पहाड़ पर जा रहे हैं। Think of five to eight questions you would like to ask about the hill in English. तो आप अपने आंटी से कोई पाँच से आठ क्वेश्चन बनाना है उस पहाड़ के बारे में, आप जो उनसे पूछना चाहेंगे इंग्लिश में। अब इधर देखते हैं number one, what instructions does a human mother give to her two year old baby in course of the day. अब दिन भर में एक समझिए एक दो साल का बच्चा है, तो उसके जो मदर है, उसकी जो माँ है, उसको क्या क्या इंस्ट्रक्शन दिन में देती है। Write five to eight of those in English using your imagination. अपने इमेजिनेशन का इस्तेमाल करके पाँच से आठ क्वेश्चन हमको लिखना है। ये मतलब पाँच से आठ इंस्ट्रक्शन हमको यहाँ पे लिखना है। तो मैंने यहाँ आंसर में लिखा है, आप लिख सकते हैं। Get up baby, wash your mouth clean. Baby उठो, अपना मुंह अच्छे से धो।
Have this cup of milk, ये एक कप मिल्क दूध P low. Don't run on the floor, floor पर मत भागो। Don't say no, it's sweet, इस चीज़ से मना मत करो खाने के लिए, ये तो मीठा है। Don't touch any unfamiliar thing, कोई भी अनजान चीज़, नई चीज़ आपको दिखे तो उसको छूना मत। सिट प्रॉपरली, ठीक से बैठो। Don't get naughty, you will get hurt, ज़्यादा शरारत मत करो, तुमको लग जाएगी। स्लीप वेल, अच्छे से सो। तो ये आप लिख सकते हैं। उसके बाद कुछ इमेजिन करना है आपको चीज़ें, सिर्फ लिखना नहीं है इसमें कुछ भी। Imagine yourself in the following situations, नीचे कुछ सिचुएशन दिए गए हैं, उसमें अपने आप को इमेजिन करना है। <clears throat> You have gone to a local tourist spot with your school friends. आप एक करीब के लोकल टूरिस्ट स्पॉट पे गए हैं अपने स्कूल के दोस्तों के साथ। There you meet someone from another country, वहाँ पर आपको कुछ विदेशी लोग मिलते हैं, यानी कि दूसरे कंट्री से आए हुए। Who wants to know more about you and your school, जो आपके और आपके स्कूल के बारे में और कुछ जानना चाहते हैं। Introduce yourself to that person and provide information about your school. तो उस पर्सन को, उस व्यक्ति को अपने आपको इंट्रोड्यूस कराइए, अपने बारे में बताइए और अपने स्कूल के बारे में उसको इन्फॉर्मेशन दीजिए। ये सिर्फ इमेजिन करना है, लिखना नहीं है। You and your schoolmates have gone to visit a famous organization institute to get more information about their work. आप, आपके स्कूलमेट, आपके क्लास के स्कूल के दोस्त, वो एक ऑर्गेनाइजेशन पे, एक मशहूर ऑर्गेनाइजेशन पे गए हैं और वहाँ पर आपको कुछ मालूमात इकट्ठा करना है। तो वहाँ पर आपको क्या करना है, introduce yourself to the authorities there. तो वहाँ पर जो भी अथॉरिटी है, जो भी वहाँ के देखभाल करने वाले या काम करने वाले हैं, जिनके अंडर में वो चलता है, आपको उनको अपने आप को इंट्रोड्यूस कराना है कि मैं एक्स वाई जेड पर्सन हूँ, हम ये स्कूल से आए हैं, हम आपके जो काम जो चलता है उसके बारे में हमको और मालूमात चाहिए। इस तरीके से आप क्वेश्चन करना है। उसके बाद you and your team have lost your way in another school where you have gone for a competition. आप और आपकी टीम एक स्कूल में कंपटीशन के लिए गए थे और वहाँ पर आप जो है अपना रास्ता भूल गए उस स्कूल में। Introduce yourself to the students of that school and inquire about the way. तब वहाँ के स्टूडेंट्स से आपको अपने आप को इंट्रोड्यूस कराना है और उनको पूछना है कि भाई ठीक है, हमको जो है जो असेंबली हॉल है वहाँ जाना है, उसका रास्ता किधर है, या ये कंपटीशन का जो हॉल है जहाँ पर ये रखा गया है उसका हमको रास्ता समझ नहीं आ रहा, किधर जाना है, इस तरीके से आपको उनको क्वेश्चन करना है। ठीक है, चलिए देखते हैं number three, from your science text book and the internet find the names of at least ten rare animals that are seen in Maharashtra state. तो आपकी साइंस की टेक्स्ट बुक या इंटरनेट की मदद से महाराष्ट्र में पाए जाने वाले जो रेयर एनिमल्स है, दस ऐसे एनिमल्स जो बहुत कम मिलते हैं या जिसकी संख्या बहुत कम है, ऐसे दस एनिमल, दस जानवरों की आपको लिस्ट बनाना है। तो आंसर यहाँ दिया है मैंने, Nilgiri tahr, greater one horn rhinoceros, Asiatic lion, snow leopard, black buck, lion tailed macaque, red panda, Kashmir red stag जिसे हम हैंगल भी कहते हैं, इंडियन बाइसन और एशियन एलिफेंट्स। तो इस तरीके से हमने इसका वार्मिंग अप एक्सरसाइज और इंट्रोडक्शन आज देखे हैं। आगे की जो स्टोरी है वो हम नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे। Thank you very much.